होगे दोस्तों वेलकम बैक टू चैनल चलिए स्टार्ट करते हैं हम SQL फिर से चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए डिरक चलते हैं स्क्रीन पे और SQL फोड़ते हैं आज फिर से हमने देखा था करीब 24 कोच्टन कर गरे थे 24 कोच्टन वे और 25 कोच्टन कर रहे हैं आज 25 कोच्टन करेंगे एक नाय कॉंसे स्टार्ट हो जयता तो इसलिए यहां स्टॉप कर दिया था और आप लोग अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आप दूसरा जो SQL का सीरीज का पहला वीडियो है वो प्लीज देख लीजी एक बार फिर यहां पर आना और बाकी जो भी वीडियो है चैनल में पक्का देखना और चैनल को सब्सक्राइब किये भी ना जाना नहीं चैनल को after every second after every screen full of information ठीक है तो यह क्या होता है यहाँ पे इस question में क्या है इस question में क्या है हम ऐसा कुछ लिखेंगे जो कि शायद debiware में काम ना करे but command में लिख देता हूँ set pause on यह command है फिर आप लिखेंगे select start from EMP देखिए यह स्टार्ट करने से पहले में बता देता हूँ यहाँ पर हम तीन टेबल यूज़ करेंगे जो कि set जो कि employee table है और department table है और तीसरा है Salgrade table है शायद यूज़ करेंगे या bonus table है शायद यूज़ करेंगे आगे में यूज़ हो भी सकता है नहीं भी हो सकता अभी के लिए आप ऐसा मान के चलिए हम दो ही टेबल यूज़ कर रहे है और तीसरा Salgrade table है क्योंकि हम यूज़ करेंगे और आपको DDL commands चाहिए तो मैं description मे लिखना और मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा मैं यह सोच रहा हूं उमीद कर रहा हूं कि आपको यह database बना हुआ मिलेगा या फिर आपको आता है इसलिए मैं DDL commands दे रखे हैं DDL command यूज़ करके data import कर लेंगे जहां हम देखेंगे यहां देखते हैं क्या है employee table के data यहां स्टार पर में एंपलाई इसेट पॉस आन जो है यह मैं जाके command prompt में दिखाता हूं black screen में दिखाता हूं जहां पर आपको यह feel होगा भी यहां पर मैं रन करूंगा तो यह d viewer इसको मानता नहीं है तो यह error तो कर देगा तो मैं यह command prompt में आ चुका हैं जहां पर हमने login कर लिया है SQL में ठीक है मैं screen थोड़ा बढ़ा कर लेता हूं यहां पर set pause on मैंने किया और select star from EMP employee table से लिखेंगे देखे एक बार हुआ तो इतने command आये फिर दूसरे बार में दूसरा आया तो यह मतलब यह जो record है यह एक screen है और यहां पर दूसरा screen है तो एक बार जब स्क्रीन भर जा गया था तो यह set pause on मैंने लिख दिया है और select star from EMP मैंने लिख दिया है यहां पर यह set pause on काम नहीं करेगा deep viewer में इसलिए यह चलने रहा बट वैसे आप command prompt में लिखेंगे तो चल जाएगा चलिए आगे बढ़ते है next question पे display the total number of employees working in the company total number of employees तो मैं यहां पर aggregate function की entry होगी तो मै मैं यहां पर aggregate function count है count star करूंगा from EMP, EMP table में कितने 14 लोग हैं तो यहां पर मैं as total employee से लिख देता हूँ तो यहां पर जो हमारा column नाम है total employee करके आएगा तो यहां पर usually अगर मैं यह नहीं लिख रहा था मैं नहीं लिख रहा तो यहां पर count star आ रहा था जो कि मेरा command हो रहा है अगर मैं as total employee लिखूंगा तो column का नाम जो है total employee आएगा कुछ अच्छा दिखेगा तो इसलिए हम ऐसे कुछ लिखते हैं चलिए आगे बढ़ते है next question में display the total salary being paid to all employee total salary कितना दिया जा रहा है तो इसमें करते हैं तो यहां 14 record है यहां पर हम जब यह total करेंगे यह total कितना आना चाहिए है यह total आना चाहिए है 290025 अगर मेरे को ऐसे लिखना है total salary तो इस तरह होचा जाएगा तो यहां पर column का नाम total salary आएगा और यहां पर मैं sum कर रहा हूं sum of salary जितने भी salary वाली column है उन सबको मैं sum क करके यहां पर दिखाने ही कुशिश कर रहा हूं चलिए आगे बढ़ते हैं select the maximum salary from the employee table तो यहां पर aggregate function is max करके तो यहां पर max करके लिखेंगे फ्रम EMP और max salary किसको मिल रहा है वह मिल जागा कि यहां देखते है max salary यहां पर मैं ऐसे करके select star from EMP order by sell कर तो यहां से top सबसे कम वा किंग का है यहां पर ऐसे लिख सकते हैं as max salary और यहां similarly पूछा गया है min cell तो यहां मैं कर दूंगा select min of salary वाले कॉलम में मेरे को minimum चाहिए तो इसलिए यहां पर min of salary रखना चाहिए तो इसलिए यहां पर जो particular specific column है जहां पर हम calculate करनी कोशिश कर रहे है तो उस column का नाम हमें पास करना पड़ेगा उस function पर तो यहां पर min of salary from EMP कर देंगे minimum था 800 यहां लिख दूंगा मैं min cell क्योंकि मेरे को column नाम थोड़ आच्छा चाहिए यहां पर min cell करके नहीं लिखाना चाहिए जो कि थोड़ा अच्छा नहीं लगता यहां पर min cell करके लिख दया मैंने select min of minimum of salary from which table employee table तो वह 800 था हमने देखा था पहले यह तो आप फिर से देख सकते हैं यहां पर यहां पर minimum salary 800 है यहां पर जब हम select min cell कर रहे हैं तो हमें 800 किसकी सह है smith की salary 800 हमें दिखाई देखे रिपर्टरिया display average salary यहां पर करेंगे हम abg नाम का एक function है उसको हम use करेंगे select abg of cell abg of cell है 20073 इतने सारे आ रहे हैं मैं यहां पर round function करता हूं round 2 यहां पर देखे two decimal placement मैंने round कर दिया है as average cell इतना है मैं round अगर 0 कर दूं तो यहां पर 2073 आ जाएगा इस तरह से round function में मैंने average cell के को pass किया और यहां कितने precision चाहिए precision मतलब point के बाद मेरे को कितने number चाहिए अगर zero डालता हूं तो इस तरह आएगा और अगर मैं three डालता हूं तो इस तरह आएगा one डालता हूं तो एक ही point आएगा तो इस तरह से जादा तर two use करते हैं अगर मेरे को नहीं चाहिए मेरे को zero चाहिए तो मैं पूरे precision अपने जो point के बाद सब नमर निका आजबता हूं डिस्प्ले तो maximum salary being paid to clerk तो यहां आपके हम लिखेंगे select max of cell from amp where job equal to clerk clerk max of job equal to clerk क्या गड़बट हो रहा है तो यह clerk जो है यह capital में मैं small में लिखूंगा तो वो आविस नली दिखाएगा यहां पर आ गया देखो thousand three hundred यहां पर आगर मैं देखूं यहां पर इसको sort कर देता हूं क्लर्क के हिसाब से यह चार क्लर्क हैं चारों में आर्ट सो जार ग्यारा सो तेरा सो नो सो पचास तो यहां पर तेरा सो आना चाहिए तो तेरा सो यहां पर लिख दूंगा किसका है सब्सक्राइब जब भी कभी कन्फीर होंगे यह और उसमें लिमेट लगा दिजो आप अगर काम रहे हों वह स्था-प्रकों मुलाको लेकॉर्ड लोड होने लग जाएंगे और वह बहुत टाइम ले लेगा तो इसलिए ऐसा नहीं करते हैं सेलेक्टार करके लिमिट लगाएं दस्त का लिमिट लगाएं तो आप कुछ रिकॉर्ड देखेंगे उसमें से आप अनुमार लगा सकते हैं कि मेरे को क्वेरी क इसलिंग पेड डिपार्टमेंट नमबर ट्वंटी मैक्स ऑफ साल रंगी एमपी वैर डीपीट नमबर इकवल टू टू ट्वंटी त्री दौजन ठीक है अगर आपको डाउट हो रहा है तो आप रण कर सकते हैं यहां पे हम देखते हैं डिपार्टमेंट ट्वंटी का सॉ अटरज के तो आठ सो दो हजाननों सो पचास थीन हजारा मी एंसर आये क्या था थीन हजार आये यहां पर इस नेक्सल पार्टमेंट ट्वंटी कि मिन मैसाल बिंग पेड तू इनी सेलवा रहे है ठीक है तो हम यह आंसर आया किया आचा तीन अजा रहा है था है यहाँ आपर आज अपर आज आपर्टमेंट 20 तीन अजा रहा है था है तो इस अजाल इंग पेट तो एनी सेल्समान ठीक है अजाल आपर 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 आ वारोसोपच्छास पांज़ोसो बारोसोपच्छास आंसर है तो वह बारोसोपच्छास आएगा यहां भी क्या करतेंगे as मेंसाल सेल्समां जा यह सेल्समांग जोट में हमें साल्रोब आप सक्टीत्रोब तर्टीत्रो गुस्टिंट्टोब देए मैंगर्ज जीफ एसल्टेटीरत रहे प्रिख प्रम एंप वर के वह था कॉलम है जोब इकोल टू मैनेजर हो एभ आ जोब इकोल टू जोब इको तो टिकर यहां पर याँ पर अबरेस अल्री यहां पर मैं लगा देता हूं कुम्सा फॉंक्छन लगांगा में राउंड फंक्शन लगांगा यहां से सुनिए देखिए आप भूल नहीं जाहिए राउंड फंक्शन टू डिसमें पॉइंट लगा आपके यहां पर यहां किया मैनेजर के सालरी यहां पर मैं चाहिए तो सीरो कर दोता हूं में 2758 हो जाएगा मेरा मैंने क्या अवरेज चालरी है अमांग मैनेजर्स दिसलिए टोटल चालरी ग्रॉन बार अनलिस्ट एलेक्ट सम उसलिए टोटल चाल बोला लिया ना तो इसलिए सम उसलिए प्रम एंपी वेर जॉब इक्वल टू रहेगा क्या रहेगा एनलेस्ट लाव इक्वल टू अनलिस्ट तो सम कर देंगे तो एक टोटल चालरी टॉन बार अनलिस्ट वरकिंग इन देपार्टम न फॉर्टी चाहिए यहां डिपार्टम फोर्टी बोलाँ भाई एपीटी नम्स इक्वाल टॉ कि वैर डिपीट नम्स इक्वल टॉ फॉर्टी गरूं तो डिपीटम में फॉर्टी को कोई है नहीं चलिए चानने के लिए थोड़ा है यहां अपार्टमेंट टुनिल लगा देते हैं तो आ रहा है तो यहां पे मैं कि टुन्टी लगा कर देखूं तो यह चार एंप्लाइ अब यह सम करेंगे तो आपट आएगा तो इस तरह हमें कुछ सोचना पड़ेगा और यहां से अभी एक नया कॉंचप स्टार्ट हो रहा है तो इसलिए मैं यह यहीं पर विविराम करता हूं अगर आपको यह वीडियो मजा आया हो और आपने कुछ सीखा हो और नया कुछ तो प्लीज इस वीडियो को थमसब दे देना एक और प्लीज इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना इसी तरह मैं आसानी से SQL सिखाता रहूंगा और आपको बहुत इजी से SQL सिखाऊंगा और क्रैक करना सिखाऊंगा कैसे इंटर्व्य क्रैक करें कैसे एक ETL टे ठीक है चलिए मैं अभी मिलता हूँ अगले हफते मिलते हैं और एकदम फोड़ते रही है स्केल करते रही है सॉल्व और मेरे वीडियो देखी और एकदम सपोर्ट करते रही है प्लिस सब्सक्राइब तो चैनल एंड सी यू नेक्स्ट वीक बाई बाई